हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विनोद कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं जागृति ऑनलाइन लर्निंग ऐप के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो भी अपना टॉपिक रहेगा वो रहेगा द एक्सक्रीटरी सिस्टम, यानी उत्सर्जन तंत्र। अभी तक हमने श्वसन तंत्र के बारे में, रक्त परिसंचरण तंत्र के बारे में और पाचन तंत्र के बारे में कंप्लीट पढ़ लिया था। अभी अपना नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। कौन सा वाला? उत्सर्जन तंत्र। कौन सा हो गया भाई? उत्सर्जन तंत्र। उत्सर्जन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र कहने का मतलब क्या हो गया? द एक्सक्रीटरी सिस्टम. ठीक है, तो बात करेंगे उत्सर्जन होता क्या है। सबसे पहले तो देखो क्या हुआ, हमने भोजन ग्रहण किया। समझना चीजों को, बिल्कुल समझना, बेसिक चीज है। हमने क्या हुआ, भोजन ग्रहण किया। जब हम भोजन ग्रहण करते हैं तो भोजन ग्रहण करने के बाद में उसका क्या होता है? उपापचय। क्या होगा भाई साहब यहाँ पर? उपापचय होगा। उपापचय यानी क्या हो गया यहाँ पर? इसका होगा मेटाबॉलिज्म। क्या होगा? मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म होगा, इसका उपापचय होगा। और जब उपापचय होता है तब वहां पर क्या बनती है भाई? एनर्जी। क्या बनेगी यहाँ पर? एनर्जी बनेगी। एनर्जी यानी क्या बनी? एटीपी बनी, ऊर्जा बनी अपनी। क्या बात समझ में आ रही है क्या आपको? ऊर्जा बनी, एटीपी बनी। और ध्यान देना साथ साथ में जब ऊर्जा और एटीपी बनती है उसके साथ साथ में कुछ हानिकारक पदार्थ भी बनते हैं। आपको पता होगा कि माइटोकॉन्ड्रिया ने क्या बोला था कि मुझे O2 दे दो, मुझे ऑक्सीजन दे दो और मैं क्या बनाऊंगा, मैं CO2 बनाऊंगा और साथ साथ में मैं क्या बनाऊंगा, एटीपी बनाऊंगा। ये जो CO2 बनी थी वो हमारे लिए एक लोचे वाली बात हो गई थी। CO2 हमारे बॉडी के लिए होती है जहरीली, कोई भी काम की नहीं होती। उसके अलावा यकृत ने क्या बना दिए यहाँ पर, उपापचय के दौरान क्या हो गए, बहुत सारी चीज़ें बन गई, हानिकारक चीज़ें जो हमारे कोई भी काम की नहीं होती। ये कौन कौन सी होती हैं, तो वो चीज़ें होती है कौन सी, एक अमोनिया बन गया, एक अमोनिया बन गया। और आप सभी जानते होंगे अमोनिया हमारे शरीर के लिए कैसा होता है, हानिकारक होता है, यानी कैसा होगा, जहरीला होता है। अमोनिया बन गया और क्या बनता है, या तो क्या बनेगा, यूरिया बनेगा, या क्या बन गया, यूरिक अम्ल बन गया, यूरिक अम्ल बन गया। ये मैं केवल इंसान की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सभी की बात कर रहा हूं, सभी जीवों की एक साथ बात कर रहा हूं। या तो क्या बन जाएगा उनके अंदर, अमोनिया बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सभी बोलेंगे साथ साथ में, क्या बन जाएगा उसके अंदर, या तो अमोनिया बन जाएगा, या क्या बनेगा, यूरिया या यूरिक अम्ल, या फिर क्या बनेगा वहां पर CO2 बन जाएगी। CO2 यानी क्या हो गई, <clears throat> कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन जाएगी। ये हमारे शरीर के लिए जो चारों चीज़ें हैं वो हमारे शरीर के लिए क्या होते हैं, हानिकारक होते हैं, यानी विषैले होते हैं। इन सभी की मात्रा ये सारे के सारे डाल दिए जाते हैं किसके अंदर, रक्त के अंदर डाल दिए जाते हैं। और इसकी मात्रा खून के अंदर दिनों दिन दिनों दिन दिनों दिन दिनों दिन बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है। अब खून के अंदर अगर इसकी मात्रा बढ़ती जाती है, हम जानते हैं कि ये होते हैं हमारे शरीर के लिए विषैले होते हैं, यानी टॉक्सिक होते हैं, यानी होते हैं हमारे शरीर के लिए ये जहरीले होंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इनको शरीर से बाहर निकालना पड़ेगा। बहुत बढ़िया, हमें शरीर से क्या करना पड़ेगा, इनको छानना पड़ेगा, उसको फिल्टर करना पड़ेगा और फिल्टर करने के बाद में क्या करना पड़ेगा, इसको शरीर से बाहर निकालना पड़ेगा। और इन अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने की जो प्रोसेस होगी भाई साहब, उसको ही क्या बोलूंगा मैं, उत्सर्जन बोलूंगा। और उससे संबंधित हमारे शरीर के अंदर एक तंत्र पाया जाएगा, that is known as उत्सर्जन तंत्र, यानी एक्सक्रीटरी सिस्टम। क्या आपको बातें समझ में आ रही है, क्या चीजें समझ में आ गई होगी? यानी क्या हो गया, अपशिष्ट पदार्थ, हानिकारक पदार्थों को शरीर से बहुत बढ़िया बाहर निकालने की जो प्रक्रिया को क्या बोलूंगा मैं यहाँ पर, क्या बोलूंगा मैं यहाँ पर, उत्सर्जन बोलूंगा। और इससे संबंधित जो मेरे शरीर के अंदर जो तंत्र पाया जाएगा, क्या बोलूंगा मैं उसको, उत्सर्जन तंत्र बोलूंगा। ठीक है, चलते हैं भाई उत्सर्जन तंत्र की परिभाषा को देखते हैं। तो क्या हो गया, हानिकारक पदार्थ उत्सर्जन। उत्सर्जन का मतलब क्या होता है, हानिकारक पदार्थ यानी जहरीले पदार्थ, विषैले पदार्थ कौन कौन से हो गए, यहाँ पर हो सकते हैं ये अपने यूरिया हो सकते हैं, और बताओ जल्दी से क्या हो सकता है, तो सर यहाँ पर ये यूरिक अम्ल भी हो सकता है, यूरिक अम्ल हो सकता है, यूरिया हो गया। और सर यहाँ पर अमोनिया क्यों नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता है, यहाँ पर अमोनिया हो सकता है। और यहाँ पर क्या हो गया, सी ओ टू गैस हो गई, यानी क्या हो गया यहाँ पर अमोनिया हो गया, अमोनिया। और यहाँ पर क्या हो सकती है, ये सी ओ टू हो सकती है। हानिकारक पदार्थों को <clears throat> शरीर से बाहर त्यागना, बाहर त्यागना, बाहर त्यागना उत्सर्जन कहलाता है, उत्सर्जन कहलाता है। इससे संबंधित तंत्र, इससे संबंधित तंत्र कौन सा तंत्र वाला कहलाएगा, सभी बोलेंगे साथ साथ में, उत्सर्जन तंत्र कहलाता है। क्या कहलाएगा, उत्सर्जन तंत्र कहलाता है। क्या भाई साहब आपको इतनी बातें समझ में आ गई क्या? उत्सर्जन का क्या आपको मतलब समझ में आ गया क्या? सभी हाँ बोलेंगे साथ साथ में। उत्सर्जन का मतलब समझ में आ गया है कि जो भी हानिकारक चीजें होती हैं, कौन कौन से, अमोनिया, यूरिया, यूरिक अम्ल और सी ओ टू को शरीर से <coughs> शरीर से बाहर निकालना, बाहर त्यागना क्या कहलाएगा, उत्सर्जन कहलाएगा। और इससे संबंधित जो मेरे शरीर के अंदर जो तंत्र पाया जाएगा, क्या बोलूंगा मैं इसको, उत्सर्जन तंत्र बोलूंगा। अब देखो बातें, अब देखो बातें कि यहां पर जो जीव होते हैं, जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, समझना, चीजों को समझना, एक एक पॉइंट यहाँ पर कीमती चीजें हैं कि जो भी हमारे जीव होते हैं, जो जीव होते हैं संसार के ऊपर, यानी ब्रह्मांड के ऊपर, पृथ्वी पे जो जीव पाए जाते हैं, वो जीव होते हैं कितने प्रकार के, तीन प्रकार के। सुनो कैसे, ये हो गया कोई भी जीव हो गया। जीव कहने का मतलब क्या होता है सर? ऑर्गेनिज्म होता है। ये ऑर्गेनिज्म होते हैं बाबू कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। सुनो कैसे, एक कहलाएगा अमोनोटेलिक। क्या कहलाएगा? अमोनोटेलिक। बात समझ में आ रही है क्या? जीव होते कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। एक क्या कहलाएगा? अमोनोटेलिक। दूसरा कहलाएगा यूरियोटेलिक। क्या कहलाएगा? यूरियोटेलिक। और एक कहलाएगा अपना यूरिकोटेलिक। इसको थोड़ा सा यहां पर लिखते हैं यूरियोटेलिक। और कौन सा अपना? यूरिक, यूरियोटेलिक और यूरिकोटेलिक। सुनो, जीव कितने प्रकार के पाए गए? तीन प्रकार के जीव पाए जाते हैं पृथ्वी के ऊपर। कौन कौन सा? अमोनोटेलिक। सुनना, अमोनोटेलिक नाम से पता चल रहा है, यानी अमोनिया की यहां पर मुझे थोड़ा बहुत फीलिंग आ रही है। यहां पर हो गया यूरियोटेलिक, यानी फीलिंग किसकी आ रही है मुझे? यूरिया की। यूरिकोटेलिक यानी किसकी बात आती है यहां पर? यूरिक अम्ल की, यूरिक एसिड की बात आती है। है ना मजेदार एकदम। ये देखो, बहुत ही बढ़िया। अब देखो भाई साहब सुनना, जो जीव, ऐसे जीव जो शरीर से अमोनिया का त्याग करते हैं, सुनना, ऐसे जीव जो शरीर से अमोनिया का त्याग करते हैं, ऐसे जीव जंतु क्या कहलाएंगे अपने? अमोनोटेलिक। क्या कहलाएंगे वो? अमोनोटेलिक। और वे जीव जो यूरिया का शरीर के अंदर त्याग करेंगे, क्या बोलेंगे अपन इसको? यूरियोटेलिक। और ऐसे जीव जो यूरिक अम्ल को शरीर से बाहर निकालते हैं, क्या बोलेंगे इसको? यूरिकोटेलिक बोलेंगे। तो यहां पर मैं लिखता हूं, यहां पर मैं लिखता हूं कि जो जीव होंगे वो जीव ये क्या करेंगे? यह शरीर से, यह यह अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं, अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। ये शरीर से क्या निकालेंगे भाई? अमोनिया निकालेंगे। ध्यान देना चीजों को, शरीर से क्या निकालेंगे? ये अमोनिया निकालेंगे। और ऐसे जीव, परिभाषा क्या होगी? वे जीव जो शरीर से अमोनिया का उत्सर्जन करेंगे क्या बोलेंगे उनको? अमोनिया उत्सर्जी बोलेंगे। और वे जीव जो शरीर से यूरिया का त्याग करेंगे उसको क्या बोलेंगे हम? यूरियोटेलिक बोलेंगे। और वे जीव जो यूरिक अम्ल का त्याग करेंगे, यानी इसमें क्या हो गया, यह यूरिया, यह यूरिया का त्याग करते हैं। बात में आगे क्या, यूरिया का त्याग करते हैं। और ये किसका त्याग करेंगे? उत्सर्जी, अ, अम्ल के उत्सर्जन के रूप में, तो ये किसका करेंगे? यूरिक अम्ल, यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं। बात समझ में आगे क्या, ये किसका त्याग करेंगे? अमोनिया का। सभी बोलेंगे किसका त्याग करेंगे? अमोनिया का। ये किसका करेंगे? यूरिया। और यूरिको उत्सर्जी, यूरिकोटेलिक, यानी इसको किसका त्याग करेंगे? वो यूरिक अम्ल का त्याग करेंगे। बात समझ में आगे क्या आपको? अब देखते हैं कि इन तीनों में सबसे जहरीला कौन होता है। वे जीव जो अमोनिया का त्याग करेंगे अमोनियोटेलिज्म कहलाएंगे। सर कौन कौन से ऐसे जीव होते हैं ये बताइए हमें, तो, तो हम आगे डिस्कस करेंगे। यहाँ पर नीचे वाला पॉइंट देखेंगे ऐसे कौन से जीव होते हैं। अब बात करेंगे सबसे जहरीला कौन सा होता है इसमें से, इसमें से सबसे जहरीला कौन सा होता है। अगर तीनों की बात करें तो सबसे जहरीला कौन होगा? आप भी माइंड लगा सकते हैं कि जो अपना अमोनिया होगा वो सबसे ज्यादा विषैला होता है, सबसे ज्यादा जहरीला होता है। ठीक है, तो यहां पर क्या हो गया, अमोनिया क्या होगा? सबसे ज्यादा विषैला, सबसे ज्यादा विषैला अमोनिया होगा, वो सबसे ज्यादा विषैला होगा, सबसे ज्यादा जहरीला होगा। ये क्या होगा, थोड़ा सा उसकी तुलना में, अमोनिया की तुलना में कम जहरीला होगा, कम विषैला, कम जहरीला होगा। और ये क्या हो गया, सबसे कम विषैला। अब देखो एक कंसेप्ट को सुनना, एक कंसेप्ट को समझना कि जो जहरीला ज्यादा होगा, सुनना, जो जहरीला होगा उसको अधिक पानी की मात्रा चाहिए बाहर निकालने के लिए, या फिर जो कम जहरीला होगा उसको पानी की मात्रा चाहिए बाहर निकालने के लिए ज्यादा।
तो देखो कहने का मतलब सुनना कि जो जहरीला होगा, जहरीला होगा तो उसके लिए क्या होगा, बाहर निकालने के लिए पानी ज्यादा चाहिए। पानी ज्यादा नहीं होगा तो क्या हो जाएगी, हमारे शरीर की जो त्वचा स्किन वो जल जाती है। बात समझ में आ रही है क्या? तो जो भी जहरीला कौन है सबसे ज्यादा बताएंगे, अमोनिया सबसे ज्यादा जहरीला होता है, यूरिया अपने थोड़ा सा कम जहरीला होता है और यूरिक अम्ल बहुत ज्यादा जहरीला होता है। तो बताओ मुझे, जल्दी बताओ सभी कि अधिक पानी की आवश्यकता किस में पड़ेगी बाहर निकालने के लिए? तो अधिक पानी की आवश्यकता किस में पड़ेगी? अमोनिया जो टेलिज्म जो जीव होते हैं उनको शरीर से बाहर निकालने के लिए अधिक पानी की आवश्यकता होगी, यानी अधिक पानी की आवश्यकता होगी इन जीवों को, अधिक पानी की आवश्यकता, अधिक जल की आवश्यकता इनको, इससे थोड़ी कम, इनको सबसे कम, सबसे कम। अब ये कैसे निकालेंगे, किस फॉर्म में निकालेंगे, तो सुनना किस फॉर्म में निकालेंगे। तो ये क्या करेंगे, शरीर की सतह से निकालेंगे, शरीर की सतह से ही। देखो ये कैसे निकालेंगे, अपशिष्ट पदार्थ का उत्सर्जन कैसे करेंगे, यानी ये कोई भी हो गया जीव हो गया, सुनना ये जीव हो गया और जीव पानी के अंदर रहेगा, ऐसा जीव पानी के अंदर रहेगा। यहां पर क्या होगा, उनके अंदर जैसे अमोनिया बना, ये अमोनिया यहां पर आया और उसके चारों ओर क्या होंगे, पानी पानी होगा। तो ये जल्दी से पानी आसपास में क्या होगा, पानी होगा। सुनना आसपास में क्या हो गया, पानी हो गया। ये अमोनिया इसका शरीर से उसकी त्वचा पे आया और यहाँ पर पास में कौन होगा, पानी होगा। तो यहाँ से पानी के साथ में ये बह के पानी के अंदर घुल जाएगा, यानी शरीर की सतह से इसका त्याग करेंगे। अब ये सुनना, यहाँ पर क्या हुआ था बाबू कि मानव के अंदर क्या हुआ था, यहाँ पर अमोनिया बना था। क्या बना था, अमोनिया बना था। ध्यान देना क्या बना था, अमोनिया बना था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। हमारे शरीर के अंदर क्या बना था, अमोनिया बना था। हमारे शरीर के अंदर अमोनिया होता, हम जानते हैं कि बहुत ज़्यादा जहरीला होगा। भगवान को पता था कि इनके ये इतना पानी तो पिएंगे नहीं, इनके पास में इतना पानी होगा नहीं, ये सारे दिन समुद्र के अंदर या नदियों के अंदर तो तैरते रहते नहीं है, इसलिए क्या होगा कि इनको क्या कर दो, थोड़ा सा कम जहरीला बना दो, नहीं तो ये उनका खुद का नुकसान कर लेंगे, उनकी जो है ना त्वचा वगैरह ये सारे पेनिस फेनिस ये सारे जल के राख हो जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जहरीला होगा। तो भगवान ने क्या कर दिया, इस अमोनिया को किस में बदल दिया, किसके अंदर भाई, यूरिया के अंदर। और अमोनिया को यूरिया में जो बदलने का जो काम किया बाबू, वो काम किसने किया, लीवर ने। किसने काम किया, लीवर ने। Very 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 important. यानी अमोनिया को किस में बदला गया, यूरिया के अंदर बदला गया। और ये काम किसने किया, लीवर ने काम किया। किसने किया भाई, लीवर ने काम किया। लीवर के अंदर एक साइकिल चलता है, ऑर्निथिन साइकिल। वो ऑर्निथिन साइकिल से क्या होगा, हमारा अमोनिया कन्वर्ट हो जाएगा किसके अंदर, यूरिया के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। बहुत बढ़िया। और ये किस फॉर्म में निकालेंगे, ये मूत्र के रूप में, मूत्र के रूप में शरीर से क्या निकल जाएगा, ये बाहर निकल जाएगा, शरीर से बाहर निकल जाएगा। और ये किस फॉर्म में निकालेंगे, तो ये निकालेंगे पेस्ट या गोलिकाओं के रूप में, पेस्ट या गोलिकाओं के रूप में, ये देखो इनके अंदर पानी की मात्रा कम चाहिए, उनको पानी की कम मात्रा चाहिए, तो ये क्या बन जाएगा, इनके अंदर यूरिक अम्ल बन जाएगा। और यूरिक अम्ल किस फॉर्म में निकालेंगे ये, तो यूरिक अम्ल निकालेंगे ये पेस्ट, या फिर किस फॉर्म में निकालेंगे ये, गोलिकाओं के रूप में निकालेंगे। सर ऐसे कौन-कौन से जीव होते हैं जो होते हैं अपने अमोनोटेलिज्म, यूरियोटेलिज्म और यूरिको अम्लटेलिज्म। सर एक बार वापस बता दीजिए मुझे। तो देखो क्या हुआ कि जो वे जीव जो अमोनिया का त्याग करेंगे, क्या कहलाएंगे, सभी बोलेंगे साथ साथ में, वे जीव जो अमोनिया का त्याग करेंगे क्या बोलेंगे उसको, हाँ बहुत बढ़िया, क्या बोलेंगे इसको, अमोनियोटेलिज्म। और ध्यान देना वे जीव जो यूरिक अम्ल का त्याग करेंगे क्या बोलेंगे इसको, बहुत बढ़िया, यूरिकोटेलिज्म बोलेंगे। हाँ बताएंगे सभी, सबसे ज्यादा जहरीला कौन होगा, अमोनिया, उसके बाद में कौन होगा अपना यूरिया, और उसके बाद में कौन सा हो गया, यूरिक अम्ल हो गया। बताओ क्वेश्चन पूछता हूं मैं आपको कि मेरा जो अमोनिया था उस अमोनिया को यूरिया में किसने बदला, यस किसने बदला, लीवर ने बदला, यकृत ने बदला। अब इसके एग्जाम्पल की जब हम बात करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे जीव होते हैं जिनके अंदर ऐसी ऐसी प्रोसेस होती है, तो एग्जाम्पल की बात करें तो जो समुद्री जो जीव होते हैं, समुद्री जीव, समुद्री जीव, वो समुद्री जीव कैसे होते हैं, अपने अमोनियोटेलिज्म होते हैं। समुद्री जीव और कैसे होते हैं भाई, अपनी अस्थिल मच-, मछलियाँ, अस्थिल मछलियाँ, बॉनी फिश, अस्थिल मछलियाँ होती है जो अस-, अस्थिल मछ-, मछलियाँ, बॉनी फिश, बॉनी फिश और समुद्री जो जीव जंतु होते हैं वो कैसे होते हैं, अपने अमोनोटेलिज्म होते हैं। और उभयचर और मानव, उभयचर, उभयचर और मनुष्य, उभयचर कहने का मतलब क्या हो गया, जो जल पे भी रहते हैं, जो थल पे भी रहते हैं, उसको क्या बोलेंगे हम, उभयचर बोलेंगे। और जो मनुष्य होगा, जो मानव होगा, वो कैसा होगा भाई, अपना <clears throat> कैसा होगा, यूरियोटेलिज्म होगा। और इसके एग्जाम्पल क्या होते हैं, आपने देखा होगा जो सांप, सांप वगैरह होते हैं, सरीसृप, सरीसृप हो गए। आपने पक्षियों को देखा होगा, पक्षियों का जो उत्सर्जित पदार्थ होगा वो पेस्ट या गोलिकाओं के रूप में, सरीसृप हो गए, पक्षी हो गए, ठीक है, कीट हो गए, ये सारे किस फॉर्म में करते हैं उत्सर्जन, तो वो करते हैं यूरिकोटेलिस, यूरियो मतलब यूरिक अम्ल के रूप में करते हैं। और इन सभी जीवों को हम क्या बोलेंगे, यूरिकोटेलिक बोलेंगे, यूरिकोटेलिक जीव बोलेंगे। बात समझ में आ गई क्या आपको? अब चलते हैं कि या सर इनको उत्सर्जन के लिए भगवान ने उनको अलग-अलग अंग दिए या सबको एक ही अंग दिया, तो नहीं बाबू, सभी के अंदर क्या होते हैं, ये अलग-अलग अंग होते हैं। किसी के अंदर क्या होगा, मेलपीगी की नलिकाएं होगी, और जो हमारी प्लेटी हेलमिन्थीज होती हैं उनके अंदर उत्सर्जन के लिए उन्होंने क्या दिया, प्रोटोनेफ्रिडिया दिया भगवान ने, यानी क्या दिया उसको, फ्लेम की कोशिकाएं दी। लेकिन भगवान ने मनुष्य को क्या दिया, यहाँ पर किडनी दी। मसु-, मनुष्य को क्या दिया गया, यहाँ पर किडनी दी गई, है ना। <clears throat> तो हम <clears throat> बाकी वाले जब आप जैसे इलेवेंथ में आ जाओगे तब आपको पढ़ाया जाएगा कि केंचुए के अंदर या फिर जो प्लेटी हेलमिन्थी जो चपटे कर्मी होते हैं कीड़ों के अंदर, उन सभी के अंदर जो हमारा उत्सर्जन तंत्र होगा वो किस प्रकार का होगा। अभी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे केवल और केवल मनुष्य के बारे में, मनुष्य का उत्सर्जन तंत्र, मानव उत्सर्जन तंत्र। तो सभी आप हेडिंग डालेंगे मानव उत्सर्जन तंत्र, ठीक है। तो देखेंगे अगली वाली क्या होगी हेडिंग अपनी, मानव उत्सर्जन तंत्र। हम मानव की बात करने वाले हैं तो क्या हो गया, मानव उत्सर्जन तंत्र, मानव उत्सर्जन तंत्र, ठीक है भाई साहब। यहां पर बात करेंगे मानव उत्सर्जन तंत्र की। जब बात करते हैं मानव उत्सर्जन तंत्र के अंदर देखना आप समझना, यहां पर क्या हुआ, ये आपको क्या दिखाई दे रही है, ऐसी संरचना आपने पहले सुना होगा। ये क्या होती है भाई, अपनी किडनी। क्या होगी ये, किडनी होगी। बात समझना, मानव उत्सर्जन तंत्र के अंदर बात करेंगे मानव उत्सर्जन तंत्र, तो मानव उत्सर्जन तंत्र के अंदर क्या क्या आता है बाबू, तो यहाँ पर क्या आती है, सबसे पहले क्या आती है, किडनी आती है अपनी। किडनी कहने का मतलब क्या हो गया, रीनल बोलेंगे इसको, किडनी बोलेंगे। ये किडनी कितनी होगी नंबर के अंदर, दो किडनी होगी। चीज़ों को बिल्कुल ही समझना एकदम आसान भाषा के अंदर, हम इसको थोड़ा सा डिटेल के अंदर समझने वाले हैं। किडनी कितनी होगी, दो होगी। और क्या होगी बाबू यहाँ पर, मूत्र नलिका होगी। क्या होगी, मूत्र नलिका होगी। ये मूत्र नलिका जिसको बोलेंगे अपन यूरेटर, वो कितनी होगी, दो नलियां होगी, मूत्र नलिका होगी। और यहाँ पर क्या होगा, एक मूत्राशय होगा, मूत्राशय होगा, ठीक है, यानी यूरिनरी ब्लेडर होगा। और यहाँ पर क्या होगा, एक यूरेथ्रा, यानी क्या होगा, मूत्र मार्ग होगा, यूरेथ्रा, मूत्र मार्ग होगा, यूरेथ्रा होगा। बात समझ में आ गई क्या आपको? यानी उत्सर्जन तंत्र के अंदर अपने को चार चीजों के बारे में कंप्लीट पढ़ना है। कौन कौन सा हो गया, किडनी, मूत्र नलिका, किडनी, मूत्र नलिका, मूत्राशय और क्या हो गया, मूत्र मार्ग। अब समझना ये कहाँ कहाँ पर होते हैं, समझना। तो ये क्या कहलाती है, किडनी। ये संरचना क्या कहलाती है भाई, किडनी संरचना। ये कहलाती है किडनियां कहलाती हैं। और ये क्या कहलाती हैं, तो ये कहलाती हैं मूत्र नलिका। क्या कहलाएगी, मूत्र नलिका, यानी क्या कहलाएगी वो, यूरेथ्रा। क्या कहलाएगी ये, यूरेटर। क्या कहलाती है ये, यूरेटर कहलाती है, यूरेटर कहलाती है। और ये क्या कहलाएगा, मूत्राशय। क्या कहलाएगा भाई यहाँ पर, ये मूत्राशय कहलाएगा, यानी क्या कहलाएगा, यूरिनरी ब्लेडर कहलाता है। क्या कहलाएगा, यूरिनरी ब्लेडर कहलाता है, मूत्राशय कहलाता है। और मूत्राशय आगे जाकर किसमें खुलेगा, मूत्र मार्ग के अंदर। किसमें खुलेगा, मूत्र मार्ग में खुलेगा। ये खुलेगा आगे किसके अंदर, मूत्र मार्ग के अंदर, यानी किसके अंदर, यूरेथ्रा के अंदर। बात समझना, चीजों को, डायग्राम को अच्छे से देखना आप, ठीक है। यानी क्या हो गया, सबसे पहले, सबसे पहले क्या होती है अपनी किडनी होगी। किडनी कितनी होती है, दो किडनी होगी। और क्या होगा, मूत्र नलिका होगी। ये मूत्र नलिका कितनी होगी भाई साहब, तो मूत्र नलिका कितनी होगी अपनी, दो मूत्र नलिका होगी। ये मूत्र नलिका आगे जाकर किसमें खुलेगी, मूत्राशय के अंदर खुलेगी। और मूत्राशय आगे जाकर किसमें खुलेगा, ये मूत्र मार्ग के अंदर खुलेगा, यानी किसमें खुलेगा, अपने यूरेथ्रा के अंदर खुलेगा। क्या आपको बात समझ में आ गई क्या? यहाँ पर देखो क्या हुआ था, हमने बात की कि किड-, हमारे शरीर के अंदर, मानव शरीर के अंदर जो, जो कौन होगा भाई, यहाँ पर जो कौन होगा, अमोनिया होगा। उस अमोनिया को बदल दिया गया किसके अंदर, यूरिया के अंदर। और बहुत बढ़िया, सभी बताएंगे, एक झटके के अंदर आंसर आना चाहिए। अमोनिया को यूरिया में किसने बदला, सभी बोलेंगे किसने बदला भाई, यहाँ पर लीवर ने बदला। किसने बदला, लीवर ने बदला, यानी यकृत ने बदल दिया इसको। <clears throat> यकृत ने क्या कर दिया, इसको अमोनिया को किस में बदल दिया गया, लीवर में बदल दिया गया। और इसको कहां पर डाल दिया, खून के अंदर डाल दिया। अब खून के अंदर अपनी मात्रा होती है किसकी, यूरिया की। यूरिया की मात्रा ज्यादा कहां पर है, अपने खून के अंदर है। अब खून से क्या करना पड़ेगा, इसको फिल्टर करना पड़ेगा। तो सबसे पहले खून की पाइपलाइन यहां पर लानी पड़ेगी, खून की पाइपलाइन यहां पर लानी पड़ेगी। और हम जानते हैं कि खून की पाइपलाइन कौन-कौन सी होती है। तो खून की पाइपलाइन जो लेके जो आती है खून को, जो खून को लेके आते हैं, याद आ रहा होगा आप सभी को, जो शरीर के अंगों तक खून की पाइप लेके आती है, बड़ी सी पाइप, जिसको क्या बोलेंगे हम, अरे क्या बोलेंगे हम, इसको बोलेंगे महाधमनी। क्या बोलेंगे इसको, महाधमनी। यानी क्या होती है अपनी एरोटा। <clears throat> सुनना, क्या होगी अपनी महाधमनी होगी, यानी कौन होगी, एरोटा होगी। ये होगी अपनी महाधमनी होगी। सुनना, जिसके अंदर खून लेके आई है उसको क्या बोलेंगे हम, महाधमनी बोलेंगे। तो ये क्या होगी अभी, अपनी महाधमनी होगी। <clears throat> ये होगी जो खून को लेके आई उसको क्या बोलेंगे हम, महाधमनी। और ध्यान देना, महाधमनी की छोटी छोटी, महाधमनी की छोटी छोटी ब्रांचें खुलती हैं, छोटी छोटी शाखाएं खुलती हैं, एक चली जाती हैं इस किडनी के अंदर, एक चली जाती हैं इस किडनी के अंदर। सुनना, बिल्कुल ही आसान भाषा के अंदर सुनना, क्या हुआ कि जो भी अपना खून लेके आई थी, खून लेके आती है किडनी के पास में, अरे किडनी को भी तो खून चाहिए, क्योंकि यूरिया की मात्रा किसमें थी, अरे यूरिया की मात्रा किसमें थी, खून के अंदर थी। खून आएगा किडनी के पास में, किडनी का काम क्या हो गया, फिल्टर करना, खून को प्योर करना और यूरिया, यूरिया को छानना। अरे बात समझ में आ रही है क्या आपको? यहां पर <clears throat> जो खून लेके आई यानी किडनी के अंदर चला गया। और ध्यान देना, जो अशुद्ध रक्त को लेके जाती है, याद आ रहा होगा सभी को, अशुद्ध रक्त को जो लेके जाती है वो कौन होगी भाई, यहाँ पर सीरा होगी। और सीरा कौन सी होगी, महासीरा होगी, यानी वेना कावा होगी। याद आ रहा होगा सभी को, ठीक है, कौन होगी, महासीरा होगी।
तो ये क्या होगी अपनी महाशिरा होगी। ध्यान देना, समझना बिल्कुल ही आसान भाषा के अंदर चीजों को। तो ये क्या होगी भाई हमारी महाशिरा, महाशिरा बोलेंगे इसको। अब देखो समझना चीजों को, ये क्या होगी हमारी महाधमनी, क्या होगी महाधमनी होगी। और महाधमनी से सुनना, महाधमनी से क्या निकली, एक धमनी निकली छोटी सी, जो एक किडनी में चली गई, इस किडनी में, एक इस किडनी में चली गई। अब किडनी के अंदर क्या होगा, ऑक्सीजन ऑक्सीजन यूज हो जाएगी और CO2 CO2 बनेगी। जब CO2 बनेगी उसको डाल दिया जाएगा किसके अंदर, इसको वापस किडनी के अंदर डाल दिया जाएगा। तो यहाँ पर ये क्या होगी अपनी सीरा, यानी क्या होगी, धमनियां अंदर जाती हैं, सीराएं वापस उससे बाहर आती हैं। ये क्या कहलाएगी हमारी महासीरा कहलाएगी, ठीक है। अब इस धमनी का और सीरा का नाम क्या होगा, इसको हम आगे डिस्कस करेंगे। ये होगा हमारे शरीर के अंदर उत्सर्जन तंत्र होगा। बात समझ में आगे क्या आपको एक बार वापस बताएंगे कि जो उत्सर्जन तंत्र होगा मनुष्य के अंदर, उसमें कौन-कौन से अंग सम्मिलित होते हैं। तो उसमें सम्मिलित होता है कौन कौन सा, अपना किडनी। और किडनी कितनी होती है बाबू, यहाँ पर दो जोड़ी होती है, एक जोड़ी होती है, यानी कितनी होगी, दो पीस हो गए। और मूत्र नलिका कितनी होगी, ये देखो मूत्र नलिका, ये मूत्र नलिका यूरिनरी यूरेटर यूरेटर कितनी होगी, तो यूरेटर कितनी होगी, दो, एक इस किडनी से, एक इस किडनी से। और फिर जो टिप टिप करके जो मूत्र आएगा और जमा हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा, किसके अंदर स्टोर हो जाएगा, ये यूरिनरी ब्लेडर के अंदर स्टोरेज हो जाएगा, यानी यूरिनरी ब्लेडर के अंदर मूत्राशय के अंदर स्टोर हो जाएगा। और मूत्राशय से आगे किसमें खुल जाएगा, ये मूत्र मार्ग के अंदर खुल जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है क्या आपको? अब बताओ, हाँ, खून को लेके कौन आएगी शरीर से, यानी हृदय से खून को लेके कौन आई, अपनी महाधमनी। किडनी के अंदर जो सप्लाई होगी वो कौन सी होगी, छोटी छोटी धमनियां, जिसको बोलेंगे अपन वृक्कीय धमनी बोलेंगे, रीनल आर्टरीज बोलेंगे। और अशुद्ध रक्त को लेके कौन जाएगी अपनी हृदय के पास में, बहुत बढ़िया, कौन लेके जाएगी, हाँ कौन लेके जाएगी, महासीरा। और महासीरा किडनी के पास में भी छोटी छोटी वापस तो सीराएं खुलेगी, उसको क्या बोलेंगे अपन, रीनल वेन बोलेंगे, यानी वृक्कीय सीरा बोलेंगे। बात समझ में आ गई क्या आपको? मानव उत्सर्जन तंत्र हमको समझ में आ जाता है। तो चलते हैं आगे, सभी डायग्राम बनाएंगे सुंदर सा, और चलते हैं हम आगे। आगे देखते हैं हम किडनी के बारे में पूरा कंप्लीट देखते हैं, तीनों के बारे में एक एक करके देखते हैं। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अपन किडनी। <clears throat> किडनी, किडनी इसको क्या बोलेंगे इंग्लिश के अंदर, रीनल बोलेंगे, या हिंदी के अंदर इसको क्या बोलेंगे, शुद्ध हिंदी वाले बोलते हैं इसको वृक्क बोलते हैं, किडनी बोलते हैं ना। कोई कंफ्यूजन नहीं होंगे हिंदी वाले, बिल्कुल शुद्ध हिंदी वाले नाराज नहीं होंगे कि सर वृक्क सुना तो हमने तो वृक्क बोलो, या फिर क्या बोलेंगे इसको किडनी, या फिर क्या बोलेंगे इसको रीनल बोलेंगे। अब एक किडनी को मैंने निकाला बाहर, एक किडनी को मैं बाहर निकालता हूं, बाहर निकालने के बाद में उसकी संरचना को देखते हैं। उससे पहले समझते हैं कि किडनी अपनी होती कहां पर है, किडनी दिखने में कैसी होती है। तो ये होगी किडनी, ये होगी किडनी। ये किडनी होती है अपने कहां पर? <clears throat> उदरीय गुहा में। सबसे पहले इसकी स्थिति की बात करें तो कहां पर होगी? उदरीय गुहा में। उदरीय गुहा में पीठ के पीछे, पीठ के पीछे और कशेरुका के दाईं तथा दाईं तथा बाईं ओर, बाईं ओर। सर इस लाइन का मतलब समझा दो हमें। तो जो भी हमारी किडनी होगी बाबू, वो किडनी कहां पर होगी? हमारे पीठ के पीछे की साइड में, और पीठ के पीछे की साइड में जो रीढ़ की हड्डी होगी, जो हमारी वर्टिब्रा होगी, जो रीढ़ की हड्डी होगी, इस रीढ़ की हड्डी के एक इस साइड होगी और एक इस साइड होगी किडनी। तो किडनी कहां पर होगी? उदरीय गुहा में। गुहा कौन सी होगी? कैविटी कौन सी होगी अपनी? उदरीय गुहा। उदरीय गुहा में कहां पर होगी? पीठ के पीछे कशेरुका के दाईं ओर, और कहां पर होगी अपनी? बाईं ओर होगी। बात समझ में आ गई क्या? अब ये किडनी कैसी होती है इसको देखते हैं। तो ये कैसी होती है? सेम के बीज के आकार की, सेम के बीज के आकार की होती हैं, सेम के बीज के आकार के। जब इस किडनी को देखा गया तो जो सेम का जो बीज होगा उस सेम के बीज के आकार की होती है अपनी किडनी। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, किडनी कैसी होती है? सेम के बीज के आकार की, सेम के बीज के आकार की होती है किडनी अपनी। <clears throat> आकार की गहरे भूरे रंग की होगी। कैसी होगी भाई? इसका कलर कैसा होगा? गहरे भूरे रंग की, भूरे रंग की होती हैं। बात समझ में आगे क्या? किडनी कैसी होगी अपनी? सेम के बीज के आकार की, और कैसी होगी? गहरे भूरे रंग की होती हैं। चलते हैं आगे, चलते हैं आगे, उसकी संरचना को देखते हैं। सर किडनी होती कैसी है हमें बाहर निकाल के बताइए और हमें उसको काट के बताइए किडनी का अंदर वाला डायग्राम कैसे होता है। तो समझना बाबू एकदम आराम आराम से, इतने दो पॉइंट नोट कर लो। कोई भी अगर अंगों के बारे में पूछ ले, अगर आपको कोई अंगों के बारे में पूछ ले तो आपको ये दो चीज, दो पॉइंट लिखने ही लिखने हैं। सबसे पहले तो क्या लिखोगे? उसकी लोकेशन के बारे में, यानी उसकी स्थिति के बारे में। चाहे board exam के अंदर कोई भी अंग आ जाए, चाहे वो हृदय आए या छोटी आंत, बड़ी आंत, अमाशय, कुछ भी आ जाए, उसकी सबसे पहले लिखनी है लोकेशन, यानी स्थितियां लिखनी है। स्थिति कहां पर पाई जाएगी और उसके बारे में अगर आपको पता है कोई स्पेशल शब्द या फिर कोई भी उसके बारे में कोई स्पेशल जानकारी तो वो लिखनी है। इसकी जानकारी क्या होगी? ये सेम के बीज के आकार की गहरे भूरे रंग की पाई जाती है। हाँ, हृदय के बारे में पूछूं तो हृदय के बारे में क्या होगा? वो होलो मस्कुलर ऑर्गन, यानी कैसा होगा? खोखला पेशी अंग होगा। तो ऐसे कैसे किडनी की भी बात होती है, कैसा होता है? सेम के बीज के आकार की। बात समझ में आती है। अगला जो पॉइंट आएगा वो क्या आएगा? किडनी की संरचना। किडनी की संरचना को हम देखते हैं। किडनी की संरचना, किडनी की संरचना, ये होगी अपनी किडनी। सुनना, इस किडनी के अंदर क्या होगा, यहां पर एक खांच होगी, यहां पर क्या होगा, एक खांच होगी किडनी के अंदर। किडनी होगी अपने सेम के बीज के आकार की, यहां पर एक खांच होगी। इस खांच को मैं क्या बोलूंगा, इस खांच को मैं बोलूंगा हाइलम। क्या बोलूंगा मैं इसको, हाइलम बोलूंगा। ध्यान देना, इस खांच को मैं क्या बोलूंगा, हाइलम, हाइलम। खांच को मैंने क्या बोला, हाइलम बोला। इस हाइलम के अंदर सुनना, मैंने यहां पर बनाई थी एक धमनी बनाई थी, महाधमनी बनाई थी। उस महाधमनी की छोटी सी शाखा उसके अंदर जाती है, उस वाली धमनी को क्या बोलेंगे अपन, इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे वृक्कीय धमनी। क्या बोला था हमने इसको, वृक्कीय धमनी बोला था। यहां पर इसको बोला था हमने रीनल आर्टरी। क्या बोला था, रीनल आर्टरी, रीनल आर्टरी बोला था। तो बताओ उसके अंदर कौन गई, उसके अंदर कौन गई, रीनल आर्टरी। और बाहर कौन कौन सी चीज आती है, देखो सुनते हैं, देखते हैं चीजों को। अंदर की साइड में कौन गई, अपनी रीनल आर्टरीज गई, खून की पाइप गई। अब बाहर कौन सी पाइप आएगी बताओ सभी, अशुद्ध रक्त को लेके जो जाएगी वो बाहर जाएगी, अंदर थोड़ी जाएगी, वो अंगों से लेके जाएगी हृदय के पास में। तो बाहर कौन निकले यहां पर, बहुत बढ़िया, कौन निकले भाई यहां पर, सभी बोलेंगे साथ में, यस सीरा। और सीरा होगी वो आगे जाके किसमें खुलेगी, अपनी महासीरा के अंदर खुलेगी। तो बताओ मुझे, जो किडनी की है इसलिए नाम हुआ इसका रीनल आर्टरी, वृक्कीय धमनी। तो उसकी सीरा को क्या बोलेंगे, सीधी सी बात होगी, क्या बोलेंगे अपन इसको, वृक्कीय सीरा बोलेंगे, यानी क्या बोलेंगे, रीनल वेन बोलेंगे। तो ये क्या होगी भाई यहां पर, वृक्कीय सीरा होगी, वृक्कीय सीरा, या फिर क्या बोलेंगे अपन इसको, रीनल वेन बोलेंगे, रीनल वेन बोलेंगे इसको, ठीक है, वृक्कीय सीरा बोलेंगे, रीनल वेन बोलेंगे। अब देखो क्या हुआ, इसके अंदर एक और पाइप बाहर निकलती है, एक और पाइप बाहर निकलती है जिसको क्या बोलेंगे अपन, मूत्र नलिका। क्या बोलेंगे इसको, मूत्र नलिका। ये क्या होगी अपनी, मूत्र नलिका होगी। किडनी की संरचना को समझ लेना बड़े आराम से। यानी क्या बताया मैंने, ये जो किडनी होगी, किडनी के बीच में क्या होगा, यहां पर खांच होगी, एक खांच होगी जिसको क्या बोलेंगे हम, हाइलम। इस खांच को मैंने क्या बोला, इस हाइलम। इस हाइलम के अंदर कौन-कौन गई और इस हाइलम से बाहर कौन-कौन आई, बाय the hilum, hilum से होते हुए अंदर कौन गई, तो कौन गई भाई? वृक्कीय धमनी। अंदर कौन जाती है? वृक्कीय धमनी यानी रीनल आर्टरी। उस हाइलम से, उस खांच से बाहर कौन कौन गई? हाँ बहुत बढ़िया, कौन कौन गई? वृक्कीय शिरा और कौन गई? मूत्र नलिका। याद रखना है किडनी के अंदर जाती है कौन? वृक्कीय धमनी। बाहर कौन आती है? कौन आएगी? वृक्कीय शिरा और कौन आती है? मूत्र नलिका। बात समझ में आ गई क्या? अब बात करेंगे कि जो हमारी किडनी होगी उस किडनी का बाहर वाला जो आवरण होगा वो क्या कहलाता है? तो बाहर वाला आवरण कहलाता है कैप्सूल। क्या बोलेंगे? देखो जो किडनी के जो बाहर वाला जो आपको आवरण दिखाई दे रहा है उसको क्या बोलता हूं मैं? इसको कैप्सूल, कैप्सूल बोलता हूं इसको। हिंदी में क्या बोलेंगे इसको? कैप्सूल बोलेंगे, संपुट बोलेंगे, बस इतना याद रखना। क्या बोलेंगे इसको? कैप्सूल बोलेंगे। यानी किडनी के बाहर वाला जो आवरण होगा उसको क्या बोलेंगे हम? इसको कैप्सूल बोलेंगे। अब ध्यान देना, अब ध्यान देना, जैसे हम किडनी के अंदर गए, हम किडनी की थोड़ी सी अंदर की संरचना को जान लेते हैं। तो किडनी के मैं अंदर गया तो यहां पर मुझे ये संरचना पाई गई, ये ऐसा कीप के आकार की मुझे संरचना पाई गई। ये जो कीप के आकार की जो संरचना दिखाई दे रही है इसको मैं बोलता हूं रीनल पेल्विस। क्या बोलेंगे इसको? रीनल पेल्विस बोलेंगे। चीजों को समझना बहुत ही आसान चीजें और बहुत ही मजेदार चीजें। रीनल पेल्विस क्या बोलूंगा मैं इसको? रीनल पेल्विस बोलूंगा, यानी इसको बोलूंगा मैं वृक्कीय श्रोणी। क्या बोलूंगा मैं इसको? वृक्कीय श्रोणी, यानी क्या हो गया? रीनल पेल्विस हो गया। बात समझ में आगे क्या? जो कीप के आकार की हाइलम जैसे ही अंदर गया, जैसे ही हाइलम अंदर खुला, मुझे कीप के आकार की कुछ संरचनाएं, ऐसी मुझे कीप के आकार की संरचनाएं मुझे नजर आई। कीप के आकार की संरचना मुझे ये नजर आई। इस संरचना को क्या बोलूंगा मैं? रीनल पेल्विस बोलूंगा, वृक्कीय श्रोणी बोलूंगा। अरे बात समझ में आ गई क्या? क्या बोलेंगे इसको? रीनल पेल्विस या क्या बोलेंगे इसको? वृक्कीय श्रोणी बोलेंगे। अब ध्यान देना आगे मजेदार संरचना। आगे क्या हुआ कि ये आगे जाकर एक ऐसे त्रिभुजाकार पिरामिड के अंदर खुलेगा। ये आगे जाकर क्या करेगा? इसके अंदर एक संरचनाएं पाई जाएगी, त्रिभुजाकार पिरामिड जैसी संरचनाएं पाई जाएगी। ठीक है, तो यहां पर क्या होगा? कुछ मुझे संरचनाएं दिखाई दी। कैसी संरचनाएं दिखाई दी मुझे? यहां पर पिरामिड के जैसी संरचनाएं दिखाई दी। समझना चीजों को। मुझे इस टाइप की संरचनाएं दिखाई दी। कितनी दिखाई दी मुझे? 8 से 12। मुझे किडनी के अंदर 8 से 12 त्रिभुजाकार कुछ संरचनाएं दिखाई दी। उसको क्या बोलूंगा मैं? इसको बोलूंगा वृक्कीय पिरामिड। क्या बोलूंगा मैं इसको? वृक्कीय पिरामिड बोलूंगा। ध्यान देना, इसको क्या बोलेंगे हम? पिरामिड बोलेंगे, पिरामिड।
पिरामिड बोलेंगे इसको, क्या बोलेंगे? पिरामिड बोलेंगे। कितने होंगे पिरामिड? आठ से बारह। कितने होंगे? आठ से बारह। बात समझ में आ गई क्या आपको? समझ में आ गई क्या? यहां पर देखो सुनना, वापस सुन लो। जो किडनी का जो आवरण होगा वो क्या कहलाएगा? कैप्सूल कहलाएगा। क्या कहलाएगा? कैप्सूल कहलाएगा। और इसके अंदर जो संरचनाएं मौजूद होगी आठ से बारह, जिसको क्या बोलेंगे यहां पर? पिरामिड बोलेंगे। और सुनना, जो किडनी के अंदर जो ये पिरामिड पाए जाते हैं, पिरामिड और ये सारी चीजें पाई जाती है, उसको बोलूंगा मैं यहां पर मेडुला। और ये जो बाहर वाला जो खाली स्थान दिखाई दे रहा है आपको, ये किडनी का कहलाता है कैप्सूल। क्या कहलाएगा ये यहां पर? देखो जो बाहर वाले जो चीजें दिखाई दे रही है आपको, ये वाली, ये यहां से लगाकर यहां तक ये जो बाहर खाली स्थान दिखाई दे रहा है, उसको बोलता हूं मैं कॉर्टेक्स। क्या बोलूंगा मैं इसको? कॉर्टेक्स। इसको मैं बोलता हूं कॉर्टेक्स, यानी क्या हो गया ये? वलकुट। क्या हो गया ये? कॉर्टेक्स यानी क्या हो गया? वलकुट। बात समझना, किडनी के दो हिस्से हो गए अंदर से। यहां पर बनाता हूं मैं, ये होगी किडनी, उस किडनी के दो हिस्से हो गए। जो अंदर वाला हिस्सा होगा उसको क्या बोलूंगा मैं यहां पर? मेडुला। क्या बोलूंगा मैं इसको? मेडुला बोलूंगा। और किडनी का ये जो बाहर वाला हिस्सा है उसको क्या बोलूंगा मैं यहां पर? कॉर्टेक्स, वलकुट बोलूंगा। अरे बात समझ में आगे क्या आपको? बहुत बढ़िया। जो किडनी का जो बाहर वाला हिस्सा होगा उसको क्या बोलूंगा मैं? कॉर्टेक्स बोलूंगा, वलकुट बोलूंगा। और जो अंदर वाला हिस्सा है उसको क्या बोलूंगा मैं? मेडुला बोलूंगा, मेडुला, मेडुला, मध्यांश बोलूंगा मैं इसको हिंदी में, मध्यांश। बात समझ में आ गई क्या? क्या बोलेंगे इसको? मध्यांश बोलेंगे। तो किडनी के कितने हिस्से हो गए भाई? किडनी के दो हिस्से हो गए। कौन कौन सा? अंदर वाला कौन सा? मध्यांश, मेडुला। बाहर वाला हिस्सा कौन सा हो गया? कॉर्टेक्स। बताओ मुझे जल्दी से, किडनी का जो आवरण होगा उसको क्या बोलेंगे हम? कैप्सूल बोलेंगे। और किडनी के हिस्से कितने हो गए? दो। अंदर वाला, बहुत बढ़िया, क्या हो गया भाई? मध्यांश। बाहर वाला कौन सा हो गया? अपना कॉर्टेक्स हो गया, यानी कौन सा हो गया? वलकुट हो गया। बताओ मुझे, जो हमारी हाइलम होगी, जो खांच होगी, उस खांच के अंदर कौन जाएगी? तो सर खांच के अंदर जाती है हमारी रक्तवाहिनी, जिसका नाम है धमनी। और धमनी कौन सी होगी? किडनी के अंदर जा रही है, इसलिए इसका नाम क्या हो गया? वृक्कीय धमनी हो गया, रीनल आर्टरी हो गया। और बाहर कौन कौन सी आएगी? तो बाहर आएगी कौन सी? वृक्कीय सिरा आएगी, रीनल वेन आएगी। और यहां पर बाहर आती है मूत्र नलिका, यूरेट यूरेटर बाहर आती है यहाँ पर, यानी यूरेटर मूत्र नलिका और वृक्कीय शिरा, ये दोनों बाहर आती है। जैसे हम किडनी के अंदर गए, इसको खोल के देखा तो उसके अंदर सर एक कीप के आकार की, एक कीमे के आकार की एक संरचना मौजूद होती है, जिसको हम क्या बोलेंगे? वृक्कीय श्रोणी बोलेंगे, यानी क्या बोलेंगे? रीनल पेल्विस बोलेंगे। सभी याद करेंगे साथ साथ में इसको, ये जो कीमे के आकार की, जो कीप के आकार की जो संरचना पाई गई उसको क्या बोलेंगे? वृक्कीय श्रोणी बोलेंगे, रीनल पेल्विस बोलेंगे। और ये आगे जाकर किसमें खुलेगा? आठ से बारह कुछ संरचनाएं मौजूद होगी जिसको क्या बोलेंगे अपन इसको? बहुत बढ़िया, क्या बोलेंगे इसको? पिरामिड बोलेंगे। और किडनी के मैं अगर बात करूं, हिस्से की बात करूं, तो किडनी के अंदर अंदर वाला भाग क्या कहलाएगा? मेडुला। किडनी के बाहर बाहर वाला भाग क्या कहलाएगा? कैप्सूल कहलाएगा। बात में आगे क्या आपको, चले स्टार्ट करते हैं आगे, जो हमने पढ़ा उसके बारे में सारी एक बकवास के फॉर्म में लिख लेते हैं उसको, ठीक है। सभी डायग्राम बनाएंगे किडनी का। अभी देखते हैं किडनी की संरचना के बारे में बकवास देखते हैं, ठीक है। तो उसकी देखते हैं, हमने संरचना देख ली, संरचना का डायग्राम देख लिया, अब उसको बस लिखते हैं। किडनी के चारों ओर के आवरण को क्या कहेंगे, जल्दी बताएंगे साथ साथ में क्या बोलेंगे इसको? कैप्सूल कहते हैं। जो हमने समझा है उसी को बकवास के फॉर्म में यहां पर लिख रहे हैं, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, आवरण को क्या कहते हैं हम? कैप्सूल कहते हैं। सेकंड पॉइंट क्या हो गया, किडनी के दो हिस्से होते हैं, बताएंगे जल्दी सभी, दो हिस्से होते हैं, सबको पता है, अंदर वाला और एक कौन सा होगा भाई अपना बाहर वाला, बाहर वाला और अंदर वाला। बताओ अंदर वाले का नाम क्या होगा? यस, बहुत बढ़िया, इसका नाम क्या होगा? मेडुला। मेडुला यानी क्या होगा, इसको हिंदी में क्या बोलेंगे? मध्यांश कहते हैं, मध्यांश। और बाहर वाला क्या कहलाएगा? कॉर्टेक्स कहलाएगा, यानी क्या कहलाएगा वो? वलकूट कहलाएगा। बात में आ गई क्या, दो पॉइंट कवर हो गए। अब बात करेंगे कि किडनी के अंदर जो हाइलम, जो हमारी खांच होगी, उस खांच के द्वारा जो अंदर आएगी वो आएगी वृक्कीय धमनी, और बाहर जाएगी वो कौन कौन जाएगी? शीरा, और कौन जाएगी यहाँ पर? यूरेटर यानी मूत्र नलिका, ठीक है। अगली बात करेंगे किडनी में हाइलम, हाइलम यानी क्या होगी? खांच, खांच द्वारा वृक्कीय धमनी, वृक्कीय धमनी प्रवेश तथा वृक्कीय शिरा, वृक्कीय शिरा यानी क्या हो गया भाई यहां पर? रीनल वेन, वृक्कीय शिरा और मूत्र नलिका बाहर निकलती है, बाहर निकलती है। बात समझ में आ गई क्या? किडनी के एंटर अंदर कौन होगी और किडनी से एग्जिट कौन होगी, बाहर कौन कौन निकलेगी यहां पर, और यह आगे जाकर कीप के आकार की संरचना, कीप के आकार की संरचना वृक्कीय श्रोणी, बहुत बढ़िया। उसका नाम क्या था भाई यहाँ पर? वृक्कीय श्रोणी, या फिर क्या बोलेंगे इसको? रीनल पेल्विस में खुलती है। अरे बात समझ में आ रही है क्या आपको? किसमें खुलेगी ये? रीनल पेल्विस के अंदर खुलेगी या किसके अंदर खुलेगी? वृक्कीय श्रोणी के अंदर खुलेगी। ठीक है, आगे बात करेंगे ये किसमें खुलेगी आगे जाकर। वृक्कीय श्रोणी, वृक्कीय श्रोणी, वृक्कीय श्रोणी आठ से बारह त्रिभुजाकार, त्रिभुजाकार संरचना, जिसे क्या बोलेंगे भाई? क्या बोलेंगे? त्रिभुजाकार संरचना पिरामिड में खुलती है। बात समझ में आगे क्या? और ध्यान देना, अब जो भी हमारे पिरामिड थे आठ से बारह, चीजों को लिखना सभी साथ साथ में। अभी देखते हैं एक बार वापस किडनी के बारे में, बताओ जल्दी से, किडनी के अंदर एंटर कौन होगी हमारी? वृक्कीय धमनी। बाहर कौन निकली? जल्दी बताएंगे सभी। बाहर कौन निकली? वृक्कीय शिरा बाहर निकली। और कौन निकली यहाँ पर? मूत्र नलिका बाहर निकली। बात समझ में आ गई क्या? किडनी का जो आवरण कहलाएगा वो क्या कहलाएगा? कैप्सूल कहलाएगा सर यहाँ पर। और किडनी के दो हिस्से होंगे, ये अंदर वाला हिस्सा कहलाएगा, क्या कहलाएगा यहाँ पर? ये अंदर वाला हिस्सा कहलाएगा सर मेडुला कहलाता है, और बाहर वाला हिस्सा कहलाता है यहाँ पर कॉर्टेक्स कहलाता है। इतनी बातें हमें समझ में आ चुकी थी। और, और यहाँ पर इसके अंदर एक कीप के आकार की संरचना पाई जाएगी जिसको क्या बोलेंगे? रीनल पेल्विस बोलते हैं। और रीनल पेल्विस आगे जाकर आठ से बारह कुछ इस प्रकार की संरचनाओं के अंदर खुलेगा, जिसको क्या बोला था आपने? जिसको बोला था यहाँ पर पिरामिड बोला था, यानी पिरामिड यानी पिरामिड यानी पिरामिड। ठीक है, कितने थे ये? आठ से बारह यहाँ पर पिरामिड पाए जाते थे। और ध्यान देना, ये जो खांच थी उस खांच का नाम क्या था अपना? हाइलम, इसको हाइलम बोलेंगे। और किडनी होती कहाँ पर है अपनी? तो किडनी कहाँ पर होगी? उदरीय गुहा में, एब्डोमिनल कैविटी के अंदर, पीठ के पीछे। और जो भी हमारी वर्टिब्रा होगी वो वर्टिब्रा के राइट और लेफ्ट साइड होगी। और सुनना, और सुनना कि जो भी हमारी जो किडनी होगी उस किडनी का आकार कैसा होगा? सेम के बीज के आकार की। अरे कैसी होगी? सेम के बीज के आकार की, गहरे भूरे रंग की होती हैं। बातें समझ में आ गई क्या? ये सारी बातें हमने डिस्कस कर ली। अब सुनना कि ये जो हमारे पिरामिड्स पाए जाते हैं, ये जो पिरामिड्स पाए जाते हैं उसके अंदर एक संरचना पाई जाती है, वो छोटी-छोटी एक लाखों कोशिकाओं से मिलकर बनी होती है, जिसको बोलते हैं वर्काणु। क्या बोलेंगे इसको? वर्काणु कहते हैं, यानी क्या कहते हैं इसको? नेफ्रॉन कहते हैं। यानी किडनी की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई के बारे में बात करूं मैं तो किडनी की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्या कहलाएगी? नेफ्रॉन कहलाएगी। नेफ्रॉन यानी क्या बोलेंगे इसको? वर्काणु बोलेंगे। ये वर्काणु कहां पर पाए जाते हैं? तो ये पूरे किडनी के अंदर पाए जाते हैं, इन्हीं से तो बने होते हैं, ये अपने पिरामिड्स बने होते हैं। तो कहने का मतलब हम आने वाले जो पार्ट्स के अंदर स्टार्ट करेंगे किसके बारे में? नेफ्रॉन की संरचना के बारे में देखेंगे। ओके, आप सभी का वीडियो को पूरी तरीके से ध्यानपूर्वक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ओके।